आपके पास infinix note 30 5G है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप dual view video kaise enable कर सकते हैं, कैसे use कर सकते हैं, मतलब फ्रंट और बैक कैमरा दोनों एक साथ use कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप कैमरा ओपन कर लेंगे, इसके बाद यहाँ पे आप ऐसे स्लाइड करेंगे, आपको dual view video का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, क्लिक कर लेंगे। अब इस चीज़ पे आप ध्यान देंगे कि यहाँ पे बैक कैमरा है, इतना इतना फ्रंट कैमरा है जिस पे ये मेरा फेस रिकॉर्ड हो रहा है, बाकी ये बैक कैमरा है, ठीक है। और यहाँ पे आप इस पे क्लिक करके इसको फ्लिप कर सकते हैं, ऊपर नीचे शिफ्ट कर सकते हैं, ठीक है। और कैमरे को ऐसे करके खींच के छोटा बड़ा भी आप सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप इसके एंगल को चेंज कर सकते हैं, ये वाला चाहिए कि ये वाला, ऐसे करके। इसके बाद यहाँ पे फुल एच डी चाहिए कि आपको एच डी क्वालिटी चाहिए तो फुल एच डी कर लेंगे इसको, one zero eight zero P pixel, ठीक है। और यहाँ से फ्लैश लाइट enable हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट बैटरी है मेरे फ़ोन में, तो यहाँ पे फ्लैश लाइट enable नहीं हो सकती, क्योंकि पीछे का जो वीडियो रिकॉर्ड होगा ना तो थोड़ा अगर उजाला चाहिए तो आप यहाँ पे फ्लैश लाइट enable कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है जिसमें आप यहाँ पे क्वालिटी चेंज कर सकते हैं, इसकी अरेंज कर सकते हैं मोड्स को, और यहाँ पे रीसेट कर सकते हैं सेटिंग अगर ज़्यादा ऊपर नीचे हो गई तो। और यहाँ पे शटर साउंड को बंद कर सकते हैं, जो क्लिक करते हैं तो साउंड आता है ना फ़ोटो क्लिक करने पे। फिंगरप्रिंट का जो सेंसर है उसको enable कर सकते हैं, इससे टच करने पे फ़ोटो खींच जाती है। और अगर आपको वीडियो जो रिकॉर्ड कर रहे हो म्यूट करनी है तो इसको आप ऑन रखेंगे, अगर आवाज़ नहीं आ रही है तो इसको बंद कर देंगे तो आवाज़ भी रिकॉर्ड होनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद बैक कर लेंगे। तो इस टाइप से आप इसको use कर लेंगे। अब मैं रिकॉर्डिंग करके दिखाती हूँ आपको। वीडियो रिकॉर्ड हो रही है और चलती वीडियो में भी आप यहाँ पे फ्लिप कर सकते हैं, जैसे कि ऊपर नीचे इस वीडियो को शिफ्ट कर लेंगे, यहाँ से पॉज कर देंगे और सेव करना है तो यहाँ से सेव कर लेंगे। ये हो गई है, इसको प्ले करके देख लेते हैं। तो देख सकते हैं साउंड के साथ यहाँ पे dual view video को ऐसे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं और इसकी फुल सेटिंग कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।